यही कहना चाहूंगी कि मैं पढ़ना चाहती थी और मैं मेरे काफ बहुत सारे सपने थे मैं उनको बोलती थी कि ठीक है आप मुझे हार नहीं बेजोगे तो आप अपने साथ ऑफिस पे बठा के काम करवारिया करो मुझसे कि मैं भी लोगों की प्राब्लम सुनूंगी जैसे विक की लोगों की प्राब्लम सुनता है लेकिन पापा ने का भी मेरी चीज़ों को सीरेसली नहीं लिया क्योंकि मुझे गढ़ सही नहीं निकलने दिया और अब मास कम्मिनिकेशन मुझे कराया तो वह भी इतने अजीब कॉ कि जहां पर मुबाइल फोन अलाव नहीं था और मतलब बहुत ज्यादा बाउंडेशन थी उनको ही लगता था कि अभी क्या कहना है पापा को यही बोलना जाओंगी कि प्लीज अपनी सोच बदल लो और जितनी इंपोर्टन्स आप विक्की को देते हो हर काम में उतनी इंप मैं म hacks VOICE कि मारते थे वो लोग मुझे तो आप ने तो कभी ऐसा कुछ को ही नहीं कि हम यह सब बता पए आपको तो बस यहिंयह बोल दें कि आपके मैं नहीं अगर चीज chips कि लड़की के के कुछ नहीं इतच आती है तो आप गल्त सोचतर हैं अगर लड़का भी कुछ गलत कर तो उसके उससे भी इज़ जाएगी और ऐसा नहीं है कि विक्की के बारे में लोग नहीं जानते सब जानते कि वो क्या है और क्या नहीं बस मैं इतना ही बोलना चाहूंगी कि अपनी सोच बदर लो अगर आप एक एहमें लेओ और मदब भार की दुनिया को आप यह दिखाते ह जी राजिश जी आप सुन सकते हैं आप आज तक में अभी आपकी बेटी और अजितेश और उनके पिता जी सब मेरे साथ लाइन पर हैं लाइव हैं हमारे साथ आप इन लोगों को एकसेप्ट करते हैं या नहीं करते हैं राजिश जी में आज तक के स्टूडियो से निशारहा हूँ आपकी बेटी अजितेश संब इस वक्त हमारे साथ हैं आप इन लोगों को एकसेप्ट करते हैं कि नहीं करते हैं आप इनलों को अपनाते हैं या नहीं अपनाते हैं आपके आवाज नहीं आ रही है राकेश जी राकेश जी आवाज को सुन नहीं पा रहा हूं राकेश जी सुनिए आप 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 करिये आपको पहले इस मामले पर क्या कहना है आप अपताईए आपकेश जी आपकी बच्ची शीनू आपसे बात करना चाती है राजेश जी आपर हमारे साथ स्टूडियो में है राजेश जी साक्षी से बात करिये आप पाप देने अपके प्रेमाल तर्श लसक्षी से बीचिन बोसे पहले पना प्व महतल है किसे वह कैसे हो ठीख है मुझे माम कर देना घीवज जहां रहू रहाऊ या भस रहाइं आपके बिताजी एक तरफ एक तरफ आपके पिताजी कहने हैं कि जहां रो खुछ रो और दूसरी तरफ उनोंने का कि जब मिनाक्षी सवाल पूछ रही थी कि आप लोग मुझे आत्मक्तिया के लिए मजबूर ना करें इस अब क्या मतलाब है आप तो उनकी बेटी आप उनको जानती है क्या समझती है आपकी क्या कहना चाह रहे हैं साक्षी क्या कहना चाह रहे थे हूँ आप ठीक है साक्षी इतने वीक तो नहीं है वो लोग की कोई सुसाइट करेगा घर में फिर कुछ भी ऐसा तो अगर वो मुझे पहले ही समझ जाते तो ऐसा कुछ हर हर चीज को हमेशा ना मतलब हम हर चीज को उन्होंने गलत तरीके से देखा है हमेशा मतलब मैं अगर अपना पॉइंट भी रखना चाहती थी कभी कि ऐसे नहीं ऐसा है ऐसे नहीं ऐसा है और इस चीज पर उन्होंने मतलब काफी गुस्सा किया था मैं होंस्ट्ल में था दो साल मैं होस्ट्ल मारे और एक साल दो के नहीं एक साल 선 मैं बहुरे डेव और बन गईति तो मैं हमेशा की बढर कgam करूंगे और यह बुरा ताइनी उतादा.